आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
What is the role of suspensor during the development of embryo? यहाँ पे पूछा गया है कि सस्पेंसर का क्या रोल होता है ड्यूरिंग embryo डेवलपमेंट। तो बेसिकली अगर हम लोग सस्पेंसर का बात करें तो ये कैसे दिखने में होते हैं, तो ये ऐसे नेक लाइक सेल्स होते हैं जो कि embryo के नीचे ऐसे बने हुए रहते हैं और जिसके नीचे फिर ग्लोब्यूलर या फिर हार्ट शेप एम्ब्रायोज जो है वो बने हुए रहते हैं इस तरीके से। तो मेनली ये सस्पेंसर का काम क्या होता है, तो सस्पेंसर जो है ये बने हुए रहते हैं बेसल सेल से, यानी जो लेयर एकदम नीचे पाए जाते हैं उस बेसल सेल से ये बने हुए होते हैं। और साथ ही कितने सेल के स्ट्रक्चर होते हैं, तो सिक्स टू टेन सेल्स इनमें पाए जाते हैं। और इनका जो काम होता है वो क्या होता है, तो मेनली इनका फंक्शन होता है फिजिकल सपोर्ट प्रोवाइड करना टू द ग्रोइंग embryo. और साथ में इनका दूसरा काम क्या होता है, तो दूसरा काम इनका होता है न्यूट्रिशन को प्रोवाइड करना टू द ग्रोइंग embryo. और तीसरा और जो मेन काम होता है वो क्या करता है कि ये जो सस्पेंसर पाए जाते हैं, ये सस्पेंसर क्या करते हैं, तो बेसिकली ये पुश करते हैं embryo को, जिसके वजह से क्या होता है कि embryo को न्यूट्रिशन मिले फ्रॉम द एंडोस्पर्म, इसीलिए ये embryo को एंडोस्पर्म के तरफ पुश करते हैं। तो ये हो गए तीनों फंक्शंस जो कि सस्पेंसर सेल्स के पाए जाते हैं और यही क्वेश्चन में पूछा गया है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।